सो गाइस बहुत लोगों का बजट है टेन थाउजेंड रुपीज़ एंड उन लोगों को चाहिए स्मार्टफोन इस प्राइस रेंज के अंदर, क्योंकि अभी भी ऐसे बहुत लोग हैं जो इस प्राइस रेंज के ऊपर जो है नहीं जा सकते हैं एंड उनका बजट जो फिक्स्ड होता है टेन थाउजेंड रुपीज़ है, उसके नीचे ही होता है। तो आज के इस वीडियो में गाइस मैं आपको पाँच smartphones की बात करने वाला हूँ जो आपको अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ में देखने को मिल जाता है। तो यही होने वाला है गाइस आज के इस वीडियो में। तो चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लो, साइड में लगा बेल आइकन भी ज़रूर दबाना ताकि हमारे वीडियो का सबसे पहले notification आप तक पहुंच सके। चलिए गाइस बिना देरी किए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। फिफ्थ प्लेस पर स्मार्टफोन आता हुआ है Motorola e40। अगर हम इस स्मार्टफोन की बात करें तो इसमें आपको 6.5 इंच का H D plus I P S display देखने को मिलता है, जो कि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ देखने को मिल जाता है। इस डिस्प्ले की क्वालिटी की बात करें तो इसमें भी आपको सही देखने को मिलता है एंड कलर्स एंड ब्राइटनेस भी इसमें सही देखने को मिल जाता है। इसमें आपको यूनिसॉक का टी सेवन हंड्रेड प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि गाइस मीडियाटेक का हीलियो जी सेवेंटी से तो अच्छा है, बट ये अपना मीडियाटेक का हीलियो जी एटी के आसपास है, यानी उससे बेहतर तो नहीं है बट उसके आसपास है। मतलब कि इस प्रोसेसर से जो है गाइस आप अच्छे तरीके से gaming थोड़ा बहुत कर पाएंगे, मतलब इतने भी हैवी गेम्स तो नहीं खेल पाएंगे, बस छोटे मोटे गेम्स इसमें जो है आप खेल पाएंगे and multitasking and daily work जो है इसमें भी आप अच्छे तरीके से कर पाएंगे। इसमें आपको जो है गाइस फोर्टी एट मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। इस कैमरे से भी जो है गाइस आप अच्छे तरीके से फोटोज एंड वीडियोस जो है क्लिक कर पाएंगे एंड फ्रंट में आपको एट मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, जिससे जो है सेल्फी वगैरह बहुत ही अच्छे तरीके से ले पाएंगे। इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिलता है with ten watt normal charging. इसका four G B RAM sixty four G B storage वाला वेरिएंट आता है, जिसका प्राइस है करीब nine triple nine rupees. Fourth place पर जो स्मार्टफोन आता हुआ है Samsung galaxy F12। इस स्मार्टफोन की अगर मैं बात करूँ, इसमें भी आपको 6.5 इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है with 90 hertz refresh rate and 180 hertz touch sampling rate इसमें देखने को मिल जाता है। इसका भी डिस्प्ले क्वालिटी जो है आपको सही देखने को मिलता है, कलर्स एंड ब्राइटनेस भी इसमें अच्छा देखने को मिल जाता है। प्रोसेसर की अगर मैं बात करूँ, इसमें आपको एक्सिनोस 850 प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि टू गीगाहर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट के साथ देखने को मिलता है एंड ये जो है एट एन एम का है, जिसका मतलब ये जो है सबको कम बैटरी कंज्यूम करेगा एंड डेफिनेटली इसका मतलब ये नहीं कि आपको gaming जो है अच्छे से करके देगा। ये बेसिकली एक gaming ओरिएंटेड processor बिल्कुल भी नहीं है, मतलब आप इसमें जो है gaming वगैरह या फिर मेरे को हार्डकोर gaming इसमें बिल्कुल नहीं कर पाएंगे, but multitasking and daily work जो होते हैं इसमें डेफिनेटली अच्छे से कर पाएंगे एंड नॉर्मल गेम्स भी अच्छे तरीके से इसमें खेल पाएंगे, बट हार्डकोर गेम इसमें नहीं खेल पाएंगे। बैक में आपको जो है फोर्टी एट मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। इसमें आपको सैमसंग का जी एम टू सेंसर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से सैमसंग ये बोलता है कि इसमें आपको जो है ट्रू फोर्टी एट मेगापिक्सल का एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाला है। बट ओवरऑल मैं बात करूँ इस कैमरे की तो इसमें आपको सही तरीके से फोटोज़ वीडियोस जो देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट में आपको जो है गाइस एट मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, जिस जिससे गाइस आप बहुत ही अच्छे तरीके से फोटोज़ एंड वीडियोस को जो है क्लिक कर पाएंगे या फिर मेरे को सेल्फीज अच्छे तरीके से ले पाएंगे। और इसमें आपको सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिलता है विद फिफ्टीन वाट फास्ट चार्जिंग। इस बड़े बैटरी के लिए फिफ्टीन वाट फास्ट चार्जिंग भी सही है, हाँ, बड़े लंबे देर तक आपका बैटरी चलने वाला है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इसमें आपको four G B RAM sixty four G B storage वाला वेरिएंट आता है, जिसका प्राइस है thousand four hundred and ninety rupees. Third place पर जो स्मार्टफोन आता है वो है Realme Narazo 50a। अगर मैं स्मार्टफोन की बात करें तो इसमें आपको 6.5 इंच का H D plus display display देखने को मिलता है, जो कि 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है एंड 120 हर्ट्ज इसका टच सैम्पलिंग रेट है। इसका भी डिस्प्ले आपको ठीक ठाक क्वालिटी का देखने को मिल जाता है। इसमें आपको मीडियाटेक का हीलियो जी एटी फाइव प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि आपका हाइपर इंजन के साथ आता है। एंड इसमें कैसे आप अच्छी तरीके से gaming कर पाएंगे, यानी कि आप इसमें जो है बाकी जितने भी स्मार्टफोन दो थे उससे बेहतर gaming इसमें आप कर पाएंगे। एंड इसमें आप डेली टास्किंग वगैरह जो होता है, multi tasking होता है, वो भी अच्छे से कर पाएंगे। एंड बाकी जो रोज़मर्रा के जो काम होते हैं इसमें भी अच्छे तरीके से कर पाएंगे। बट इसमें भी गाइस आप जो है बहुत ही ज़्यादा हैवी गेम डेफिनेटली नहीं कर पाएंगे। बट अगर आप पबजी खेलते थे इसको जो है गाइस आप एच डी सेटिंग्स में बड़े आराम से खेल पाएंगे। इसमें आपको 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। एंड इसका भी फोटोज़ एंड वीडियोज़ जो है आपको अच्छी तरीके से दे देता है, मतलब ये जो कैमरा है एंड सभी चीज़ें गाइस इसमें भी अच्छी मतलब कैमरा मोड्स फीचर्स सभी इसमें भी देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट में आपको जो है एट मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, जिसका में से आप जो है अच्छी सेल्फी ले सकते हैं। इसमें आपको सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिलता है with eighteen watt fast charging. Battery के मामले में डेफिनेटली ये भी बहुत ही अच्छा है। इसमें आपको four G B RAM sixty four G B वाला स्टोरेज वेरिएंट आता है, जिसका प्राइस गाइस थोड़ा ज़्यादा है, मतलब टेन थाउजेंड रुपीज़ का ऊपर आता है। बट अगर आप ऑफर्स वगैरह या फिर डेबिट कार्ड यूज़ करके खरीदते हैं तो डेफिनेटली गाइस ये आपको जो है अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ में भी देखने को मिलने वाला है। सेकंड प्लेस पर जो स्मार्टफोन आता है गाइस माइक्रोमैक्स की तरफ से आने वाला इन note 1। इस स्मार्टफोन की बात करें तो इसमें आपको 6.67 इंच का full H D plus I P S L C D display देखने को मिल जाता है, जो कि 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ देखने को मिलता है। इसका भी डिस्प्ले क्वालिटी आपको सही देखने को मिलता है, बट 60 हर्ट्ज थोड़ा ज़्यादा डेफिनेटली होना चाहिए था, बट फिर भी इसमें डिस्प्ले क्वालिटी आपको सही देखने को मिलता है। इसमें आपको मीडियाटेक का हीलियो जी एटी फाइव प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जैसे कि मैंने कहा इसमें भी मतलब जिससे आप जो है अच्छे तरीके से gaming वगैरह कर पाएंगे एंड multi tasking daily work जो है अच्छे से कर पाएंगे। पबजी भी एच डी सेटिंग्स में आप जो है खेल पाएंगे। रियर में गाइस आपको 48 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। इस कैमरे से भी गाइस आप बहुत अच्छी तरीके से फोटोज एंड वीडियोस क्लिक कर पाएंगे, स्पेशली आपके जो 48 मेगापिक्सल वाले कैमरे से। फ्रंट में आपको जो है 16 मेगापिक्सल का पंच होल कैमरा देखने को मिलता है। इससे भी आप जो है सेल्फी वगैरह जो होते हैं इसमें भी आप बहुत अच्छे देखने को मिलने वाला है। और इसका जो वीडियो क्वालिटी होने वाला है, फ्रंट वीडियो क्वालिटी, उसका भी बहुत ही अच्छा होने वाला है। इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिलता है with eighteen watt fast charging और इसमें कैसे आपको रिवर्स चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा है। इसमें आपको जो है कोई ब्लोटवेयर्स नहीं, कोई थर्ड पार्टी ऐप्स इसमें भी देखने को नहीं मिलता है। इसमें आपको four G B RAM sixty four G B storage वाले वेरिएंट आता है, जिसका price nine thousand four hundred and ninety nine rupees है। पहला नंबर जो स्मार्टफोन आता है वो है Infinix Hot 11s। इस स्मार्टफोन की बात करें तो इसमें आपको 6.78 इंच का full H D plus I P S L C D display देखने को मिलता है, जो कि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है एंड 180 हर्ट्ज इसका टच सैम्पलिंग रेट है।
इसका जो है डिस्प्ले गाइस डेफिनेटली इसमें बड़ा देखने को मिलता है एंड क्वालिटी वाइज भी ये सही देखने को मिलता है। प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको जो है मीडियाटेक का हीलियो जी एटी एट देखने को मिलता है, जो कि आपको मीडियाटेक का हीलियो जी एटी फाइव से थोड़ा बढ़िया gaming experience जो है दिलाएगा एंड multi tasking वगैरह सब भी गाइस इसमें बहुत अच्छे तरीके से जो है कर पाएंगे। रियर में आपको जो है 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। इस कैमरा से भी आप जो है फोटोज़ एंड वीडियोस बड़े आराम से अच्छे तरीके से क्लिक कर पाएंगे एंड इसका जो है फोटो एंड वीडियो का जो क्वालिटी होने वाला है भी बहुत ही अच्छा होने वाला है। फ्रंट में आपको एट एट मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिलता है, जिससे आप जो है सेल्फी वगैरह बहुत ही अच्छे तरीके से ले पाएंगे। और गाइस इसमें आपको रियर में एलईडी फ्लैश तो देखने को मिलता है एंड फ्रंट में भी इसमें आपको एलईडी फ्लैश देखने को मिलता है, मतलब सेल्फी लेते टाइम भी आप जो है एलईडी फ्लैश का यूज़ करेंगे कर पाएंगे। एंड इस जो कैमरा है इसमें आपको टू के वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्टेड है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिलता है विथ एटीन वाट फास्ट चार्जिंग का इसमें भी सपोर्ट देखने को मिलता है। इसमें गाइस आपको जो है स्टेरियो स्पीकर्स का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इसमें इसमें आपको four G B RAM, sixty four G B वाला स्टोरेज वेरिएंट, जिसका प्राइस करीब थोड़ा टेन थाउजेंड को ऊपर है, बट डेफिनेटली गाइस इसके डिस्काउंट वगैरह आप जो है कार्ड्स वगैरह यूज़ करेंगे तो ये जो है आपको अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ में देखने को मिलने वाला है। सो ये थे गाइस कुछ smartphones under ten thousand rupees जो कि देखने को मिलते हैं। एंड इन सभी स्मार्टफोन गाइस डेफिनेटली बहुत ही अच्छे हैं एंड इन सभी का जो गाइस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, जहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।